नमस्ते सिंपली कुक में आपका स्वागत है आज मैं एक और रेसिपी आपके साथ शेर करने आई हूँ टमाटर की मीठी चटनी जो कि बेंगॉली फेमिलीज में बहुत ज़्यादा बनता है खिचडी के साथ ये टमाटर की चटनी बहुत अच्छे लगती है तो चलिए मैं आ यहाँ पर ओयल एट किया है और मैं यहाँ पर दो सुखी मिर्च को छोटे-छोटे टुकडे कर लूँगी और उसके साथ एट करूंगी पाच फोरून पाच फोरून जो है वो पाच मसालों का एब मिश्रन है उसमें होता है जीरा और सौफ फिर मेथी दाने सरसो और होता है कलंजी यह पाच मसालों को एक साथ मिला के पाच फोरून बनाया जाता है तो जैसे यह थोड़ा सा हलका सा फ्राइ कर लेंगे फ्राइ करने के बाद हमें इसमें टमाटर जो हमने कट करके रखे हैं वो हम इसमें एट कर देंगे एट करके हम जस्त थोड़ा सा ही इसको मिक्स करना है इसे हमें टमाटर को फ्राय नहीं करना है जस्ट यह जो ऑईल और जियो जो मैंने पाच फोड़ों दिया है इसमें वो हम थोड़ा सा इसको मिला लेंगे और उसको पाच मिनिट के लिए ढख देंगे बहुत ही लो फ्लेम करके यह चटनियम को बनानी होती है तो हम अब पाच मिनिट के लिए से ढख देंगे जिससे कि टमाटर जो है वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाए देखिए पाच मिनिट हो चुका है पाच मिनिट के लिए मैंने यह ढखा हुआ था अब यह टमाटर जो है सॉफ्ट हो चुका है अब हम इसमें चीनी मिलाएंगे तो मैंने यहा तर नमक आड़ किया है करके हमें इन सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेना होगा जिससे कि ये चीनी का जो मीठा मीठा पन है वो टमाटर के अंदर बहुत अच्छे से आ जाओं यह हम अच्छे से इसको फ्राइ कर लेंगे करके 5 मीट के लिए फिर हमें इसे ढ़कके रखन होगा अगर आपको मेरी रेसीपी पसंद आए तो प्लीज लाइक शेर जरूर कीजिएगा देखिए पाच मीट हो चुका है अब मैं इसमें आम पापर एट करूंगी जो मैंने छोटे-छोटे पीसेस करके कट करके रखे हैं यह आम पापर देने के बाद अब मुझे इसे कम से कम साथ से आट मिनिट के लिए ढखके और पकाना होगा जिससे कि यह जो टमाटर और आम पापर मैंने एट किया है वो थोड़ा गारा हो जाए और अच्छे से एक दूसरे के साथ मिक्स हो अगर आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो ब्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे जिससे के आगे आने वाले और भी रेशिपी आप देख सको देखिए या पर मैंने टमाटर की जो चटनी है वो निकाल लिया है एक बोल में बिलकुल रेड़ी हो चुकी हैं आज बस यही तक नेक्स्ट वीडियो लेके मैं आप से बहुत जल्द मिलूंगी तब तक के लिए करें करें